एक मात थी, बहुत गरीब, निर्धन थी, कुछ नहीं था उसके पास, उसका एक बेटा था, वह माँ हमेशा दुखी रहती थी कि मैंने तो अपनी जिन्दगी घुजार ली, इस बेटे का क्या होगा, इसका तो अभी जीवन सुरू हो रहा है, बड़ी दुखी थी, एक दिन उसने अपने बेटे से कहा कि बेटा, एक काम करा कि जंगल में, तपोवन में, एक पहुचे हुए संत आये हैं, जा उनसे एक प्रश्न पूच करके, उसने का मा तु क्यों मुझे जंगल में भेज रही है, संतों से क्या प्रश्न करना, वो बहरागी लोग, वो सन्यास हमारी जीवन की समस्याएं, मा तुने मुझे इतना मजबूत बना दिया है, ऐसे संसकार तुने मुझे दिये हैं, कि हमें अमीरी के कभी ख्वाब नहीं देखा करता हूँ, माने का बेटा मैं मा हूँ, तु मेरे कहने से एक बार उस संत के पास चिना जा, बच्ची ने कहा, तु कह रही है मा तो मैं चाओंगा, मांगना कुछ मत, मैंने तुझे सिखाया है कि गरीवी के दिन जी लेना, लेकिन किसी के सामने हाथ है, मांगना कुछ मत, बस जाना और एक प्रस्न पूछ के आना अपनी मा का, बच्ची ने कहा, मा बोल क्या प्रस्न पूछना है, उले एक बात तो बता दो, मेरी माने पूछा है, कि हमारे दुख के दिन कभी खत्म होंगे या नहीं होंगे, और कुछ मत पूछना, ये मत पूछना कि दुख का दिन खत्म कैसे करूँ, बड़ी स्वाभी मानी मा रही, भेज दिया उसने संत के पास, बच्चा चला, पूना से ही जमाना था, गाडियां नहीं थी, गाडियां थी तो गरीब के नसीद में गाडियां कहां होती, वह तो पैदल ही जाएगा, पैदल ही पैदल जा रहा था, चला जा रहा था, मा की एक सौगात लिए चला जा रहा था, एक पूछने संत से पूछ करके आना है, बहुत दूर ज सेथानी के घर वो पहुंझा सेथानी से कहा कि सेथानी तुम्हारा इतना बड़ा मकान है इतनी बड़ी हवैली है मैं पैदल किसी संथ के पास जा रहा हूँ क्या आज की रात तुमारे घर के बरामदे में गुझार सकता हूँ सेथानी बड़ी दयालो थी धार में प्रवत्ति की थी, उसने का बेटा रात गुजारो, आओ, विस्राम करो, रहो यहां अराम से, बुली रहना नहीं है, रात गुजारो ना है, उठानी में का सो जाओ, उसका रात में विस्राम कराया, सुबई जाने लगा, तो सेठानी में पूछा कि बेटा तुम यह तो बताओ, तुम जा कहा रहे हो, बुली में एक संद के पास जा रहा हूँ, बर मेरी माने एक प्रस्न पूछा है, उस प्रस्न का उत्तर लेने, बहुत बड़े संद है, पहुचे हुए संद है, उसका उत्तर लेने में जा रहा हूँ, सेठानी में का संद के पास जा रहे है बोले हाँ, बोले बेटा, तुमा का प्रिष्ण लेके जा रहा है, एक प्रिष्ण मेरा भी पूछया ना, अरे उसने का भई, गरीब पूछे तो पूछे, अमीर पूछ रही है प्रिष्ण, बोले एक प्रिष्ण मेरा भी पूछ ले ना, लड़का बड़ा संसकारी था, उसन ना मेरी जो बेटी है वो बोलती नहीं है जनम से नहीं बोलती है इतना पूछना मैं मा हूँ मेरी चिंता है यह बेटी बोलेगी या नहीं बोलेगी इसका विवाय होगा या नहीं है दोई चिंता रहती है मावापको बोले ठीक है सिथानी मैं जाके जरूर बूछूंगा आग यिए के नीचे कोई महात्मा उआ महात्मा से जाकर देखाने कि महत्मा की कमंडल में जल्वरा हुआ है उसने महात्मा से कहा कि संथजी दो अंजली पानी पिला दो मुझे बहुत प्यास लगी है संत हरदय था बोले लो बच्चे पानी पियो मैं तुम्हें प्यास बुजाता हूं तुमारी लेकर बात तो बताओ बिटा तुमको मैंने पहली बार देखा है तुम जा कहा रहे हो बोले एक बहुत पहुचे हुए महायोगी आये हैं मेरी माने भेजा है कि जाके उनसे एक प्र लगी प्रिश्णों की हर जगे जहां चले जाओ वही कोई ना कोई प्रश्ण समस्या सब जगे है जीवन में कहीं भी जाओ उसने का बाबा जी तुमको क्या प्रश्ण पूछ ले ना कि 25 साल से साधना कर रहा हूं मुझे ग्यान की डापती क्यों नहीं होती है जाके पूछ लेना उसने का वाई कितने गम है इस दुनिया में गरस्त को गम होतो हो सादू संतों को भी दुख लगा हुआ आगे बढ़ा प्यास के बाद अब क्या लगेगी है सुरेन कुमा जी ऐसा लग रहा है तुम ही जा रहे थे भूले अब भूख लगेगी आगे बढ़ा बढ़ते गयास दुपहर हो गई इस तीन बज गए बड़ी चोरों से उसे भूख लगी रास्ते में किसान था हल चला रहा था उसकी पत्मी कपड़े में बांद करके रोटी और सभाजी ले करके आती है सबजी ले करके आती है अपने पती के लिए इसे भूख लगी थी ये टक टकी लगाए देख रहा था किसानने का क्यों रहे भूखा है क्या बुले हां ले रोटी खा ध्यान लखना क्या जमाना था पहले का कि कोई भूखा होता था तो अपनी थाली का भोजन इसको दे दिया करते थे संत एकनाथ जी महराज है भोजन करने के लिए बैठे हाथ पैर का रखी है भोजन की थाली रखके आख बंद करके प्रभू का ध्यान कर रहे आख खोली तो क्या देखते हैं संत एकनाथ कुटा रोटी ले करके भाग गया संत ने आखे खोली थाली खाली रोटी गाए अब अरे उनने कहा कहां गई मेरी रोटी मैं तो परमात्मा का ध्यान कर यह प्रभू oh को बागरा है पिछे-पिछे गए जाकर के हाथ जीवड़ा उस कुटे के यह नाराइन बोले क्या हुआ लोगों ने का ये कर क्या रहे है संत एकनात कहा हे नारायन हे प्रभू ये रूखी रोटी क्यों ले जा रहे हो घी तो छोड़ गए हो ये घी की कटोरी लो लाओ तुमारी रोटी में घी लगा देता हो घी लगी रोटी यां खाईए लोगों ने का संत दिये क्या कर रहे हैं आप कुट्टे को घी लगा रहे हैं मालू मैं हमारे देश की संसकती शब्विता और मनीशी कहती है संत के मुझे निकला बारे प्रभू क्या ओड़नी उड़ाई मुझे इन्शान की तुमने सकल बना ली स्वान की हम तो बो लोग हैं जो जानवरों में भी भगवान के दर्सन किया संतेकनाथ रोटी छीनने नहीं भागे संतेकनाथ भागे की घी लगी रोटी खाओ तोहारा जीवन का आनंद आ जाएगा तुमको ध्यान रखे मानने लोग थे आज तो ये देखते हैं कि आदमी बैठा है घरी नहीं जा रहा है जाए तो हम खाए ध्यान रखे मामला बड़ा गड़ा उल्टा हो गया है पहले के लोग आवाज लगाते थे आंगन में जाकर कि मेरी आवाज जहां जहां तक जा रही हो जो भी भूका इस महले में हो मेरे घर आए भोजन ग्रहन करे उसके बाद में भोजन ग्रहन पहले के वो लोग हुआ करते थे सोचते थे ना कि कोई आवे तो हम खावे आज के सोचते ये जावे तो हम खावे मामला बड़ा लगया क्या लोग थे पहले के किसान ने उसे रोटी खिलाई किसानने पूछा की वेटा कहां जा रहे हो उसने कहा फिर फसे रोटी तो खिलाई लेकिन बदले मैं बुले मैं एक योगी के पास जा रहा हूँ एक प्रसन पूछने जा रहा हूँ किसानने कहा वेटा एक प्रसन मेरा भी पूछ लेना अरे लड़की ने कहा यार जहां जा रहा हूँ वहाँ एक समस्या खड़ी है अरे मैं तो सोच रहा था कि समस्या है मेरी घर में है मेरी जोपड़ी में है मेरी गरीबी में है सेठानी कहा समस्या संद कहा समस्या किसान कहा बच्चे ने पूछा क्या पूछना है बोले ये पूछना कि मैं महनत वोत करता हूँ हल चलाता हूँ बीज वोता हूँ फसल बड़ी नहीं होती है जो पेड लगे है मेरे खेत में इसमें फल नहीं आते हैं संत से पूछना यहां फसल आएगी या उसने का ठीक है आपकी रोटी खाई है पूछ लूगा आपके लिए बच्चा सोच रहा है घर किसी के घर में दुख है जो मनुष्य इश्वर की अराधना करता है एक बात याद रखना मानों की सेवा सबसे बड़ी इश्वर की अराथना हुआ करती है ना ज्ञान वाहर है ना दर्शन वाहर है ना सुख वाहर है ना बल वाहर है शक्ति भी मुझे ही अपनी जगाना पड़ेगी रात्री बोजन छोड़ दो नहीं महरा जरे इसमें तुमको कष्टा गया कैसे अनंद्च तुष्टे के स्वामी हो तुम विचार करिये तुमको तो कर्मों को नाश करने की शक्ति है तुमारे अंदर तो मुक्ष जाने की शक्ति है यह धन्यता का अवशर है जो चातुरमास यहां पर हो रहा है और इसलिए इस वार चातुरमाज की प्रक्रिया ऐसी रखी कि एक एक परिवारा है शिकायत रहती थी ना जाते तो है माराज के पास टाइम नहीं मिलता है माराज के पास बैठ नहीं पाते हैं वक्त नहीं मिलता है हमने काई समस्या तमारी खतम कर देते हैं अब आओ पूरा दिन सुवए से साम माराज की इतना समय मैंने दिन भर तो किसी को नहीं दिया होगा जितना इस चातुर मास में दिया जारा है सुवए से भगवान की भक्ती सुवए से भगवान का अभिशे मंत्रों का जाब आहारदान का लाब ये तीन चार घंटे अभी विधान में अभी आरती में इतना सुवए ये आउसर मिला है ध्यान रखना आउसर मिला है अपने चित के आगाद सरूप को जानने का प्रयास करे अपने शरूब को जानने का एक आउशर तुमको प्राप्त हुआ है और केवल ये आउशर ही नहीं मिला है हकीकत में देखा जाए तो शरीर भी एक आउशर है इस नर्थ से नाराइन बनने के लिए शरीर भी एक आउशर है भगवान बनने के लिए शरीर भी एक आउसर है कल्यान कर यह सरीर खुदे का उसर है मनुष्य खुदे का उसर है क्योंकि भगवान बनने की यात्रा त्रियंचों से नर्कों से देवों से सुरू नहीं होती है भगवान बनने की यात्रा तो मनुष्य के चोले से प्रारम हुआ करती है यह आउसर मिला इसका सदुपयोग करो सदुपयोग कैसे करें बाणी का सदुपयोग करो अच्छा बोलो हित्मित प्रिये बोलो ये बाणी का सदुपयोग है निंदा चुबली बुराई ये बाणी का दुरुपयोग है गाली गलोच ये बाणी का दुरुपयोग है बाणी का दुरुपयोग जिनेंद्र बनो या ना बनो भगवान नहीं बन पाए कोई बात नहीं भगवान के तो बन जाओ समझ में आ रहा है भगवान मत बनो लेकिन किसके बन जाओ भगवान के तो बन जाओ महावीर नहीं बनो महावीर के तो बन जाओ रिशवदेव नहीं बन सकते हो रिशवदेव के तो बन जाओ तुम्हार अपना जीवन साथ पंचम काल में अपन भगवान नहीं बन सकते हैं लेकिन भगवान के तो बन सकते हैं न अभी किसके बने हुए हैं पती के, बच्चों के, परिवार के, धन के, रुबया के, पैसों के, मकान के, भगवान के कब बनोगे, भगवान के बन जाओ जीवन में, अपना कल्यान अपने आप हो जाएगा, ये मनुष्यतन मिला है, मनुर्भव, मनुष्य भव, मनुष्य हो जाओ, तो तुम्हारा जीव साथ मनुष्य जनम की शार्थकता इसी में है कि अपना जीवन का आखों का शदुपियोग करो क्यते हैं ना मनुष्य जनम को शार्थक करो कैसे सार्थक करें आखों का दुरुपियोग मत करो क्या करो शदुपियोग कान का शदुपियोग करो कान तो है सुनाई तो देगा कि नहीं देगा सुनाई तो देगा लेकिन क्या सुनना है जिनवारी सुनो भजन सुनो किर्टन सुनो भक्ति सुनो अकान का सदुपयोग हो गया आज सुबए से उठके इन लोगों ने अभिशेक किया सुरेज जी पहाड़िया रजने जी पहाड़िया आई सुबए से अभिशे सदुपयोग क्या होता है सार्थक्ता क्या होती है अपने शरीर को अपने मन को अपने चित को परमात्मा से जोड़ देना इस मन से जन्म की सार्थक्ता और सफलता सार्थक्ता सफलता के लिए और क्या करना है अपने मन में दुनिया वर के विचारों को छोड़कर परमात्मा की भक्ती के विचार लाओ, तुम्हारे मन का सदुपियोग हो गया, तुमने धन यहां पर दान किया, तुम्हारी कमाई का सदुपियोग हो गया, यदि यहां दान नहीं करते, तो यह लाक़ा और रुपे आपके खाने, पीने, घरिवार, परिवार इसी मैं चले जाते, आपकुने का औुषर आपको पराप्ट नहीं होता, सदुपियोग का मतलम यहीं है, उपियोग तो करना है, दुरुपियोग करो या सदुपियोग करो, अपने जीवन को शार्थक और सदुपियोग करने का प्रियास करिए, हम उस बंस में पैदा हुए है ध्यान रखना नाम ख्याती प्रतिष्ठा जैजेकार इसके लिए ही नहीं यह तो अपने को अपने आप मिल जाया करते हैं अपने आप प्राप्त हो जाएंगे मैं तो कहता हूं कि अपने लिए ही नहीं अपनों के लिए भी जीने का प्रयास करिए अपने ह तो नदी के किनारे कासी के घांट पर पुह रहे हैं हाथी पर सवारी कशी हुई है जा कर देखते हैं एक तपत्सी पंजानगनी करramento है लक्षर में नग-nag बालकी रोख़ादिकर कर रहे हैं देखकर मन भीग गया उनका औरने नने का हेmeal ताप्षि इस लक्कड में में को मत जला इनकी हत्या मत कर तुझे कष्ट देना है मुझे कष्ट दे ले लेकिन इनको कष्ट ने इस बंस में हम पैदा हुए हैं जहां खुद को पारिशनात ने एक नागिन-नागिन को बचाने के लिए साथ भव तक कष्ट सहन किया समझ में आरा किसके लिए एक जीव को समप्रा में दिक्षित हुए हैं भिवाय को दरव सजी है बारा लोडी पर जा रही है ब़ा रात रत पर सवा रहें भगवान जा रहे हैं घरनार के लिए पासु SRIंजहां और किसलिए बंडे हुए हैं ये आपके हमान सहारी राजाओं के लिए मेरी बज़र से इतने पस्वों की हत्या होगी नहीं करना मुझे लोट गए चड़ गए गिरनार की चोटियों पर नेमिनात भगवान जाकर के उन्हें करुणा आ गई जिस संसार में हमारे लिए दूसरों की जान जाती हो ऐसे धर्म में ऐसे बंस में हम पैदा हुए ह जहां पर चीटी की आत्मा को उतना ही महत दिया जाता है जितना सिद्ध भगवान को महत दिया जाता है ऐसे संसकार हमारे ऐसी संसकतिया हमारी उसमें हमारा और आपका जन्म हुआ है जान रखिए लोग क्या कहते हैं दुनिया क्या कह रही है दुनिया में क्या हवाएं चल क्या लहर चल रही है बाहर का संसार कैसा है इसमें मत पढ़िये अपने जीवन को शार्था कुर्शफल करने का प्रयास करिये सब तो देख लिया बच्चे बड़े हो गए नाती पोते हो गए सब का परिवार चल रहा संसार चल रहा है अभी भी सत्य के दर्सन नहीं करना है इतने जल्दी क्या पड़ी है अभी तो जीना बरसों ध्यान रख ऐसा सोचता है आदमी धर्म की मामली में सोचता अभी तो बरसों जीना है इतने जल्दी क्या है कर लेंगे अभी तो जिन्दगी पड़ी है जिन्दगी का कोई भरोशा कोरोना में कितने चले गए उसने नह माहूल है बाहर का उसको छोड़ दीजिए अपने जीवन का लक्ष ध्यान रखना एक मौत का जटका लगेगा मरने के बाद हमारे साथ ना माहूल साथ होगा ना रिष्टे ना यार दोस्त कोई साथ नहीं होगा हमने जो जीवन में धर्म अर्जित किया है वही हमारा हमारे हो सबस्केर से सुनते और अधर से निकाल देते हो मैं तो कहता हूँ मत लो इक्षा कोई बात नहीं है अपने शरीर का सदुपयोग करो ज्यानों के दुरुपयोग मत करो आंक कान आंख जो भी मिरा है इसका सदुपयोग करो एक बच्चा समुद्र के किनारे है सोच एक लहराई चपल वहा कर ले गई समुद्र पे जैसे यह बच्चे ने देखा कि मेरी चपल चली गई उसने रेट पे लिख दिया समुद्र तु चोर है तूने मेरी चपल चुराई है एक बच्चे की सोच वही क्या घटता है कुछ मच्वारों की टोली चली आ रही है हात में म तो एक इस्त्री का पती समुद्र में डूब करके मर जाता है डूब जाता है इस्त्री लिखती है समुद्र तू हत्यारा है तूने मेरे पती की हत्या की है आगे जाकर के देखते हैं तो क्या घटना घट जाती है कि एक भिकारी गूमरा है समुद्र के किनारे सीपी खोलता ह पूरे जो लिखा वुवा था मिटा करके करती है मालूम है क्या हुआ क्यों मिटा दिया उसने समुद्र ने ना ये सुना कि तु हत्यारा है समुद्र ने ये भी नहीं सुना कि तु पालनहार है समुद्र ने ये भी नहीं सुना कि तु दानी है समुद्र ने ये भी नहीं सुना कि तु जैसा चोर दुनिया में कोई नहीं समु अपनी मोज میں रहना अपनी मस्ती में बहना ये मेरा काम हुआ करता है लोग क्या कहते हैं हमें इसकी परवाय नहीं हुआ क्राइए छाहे दानी मानो चोर मानो जैसा मानना है मानते रहो मैं आपसे कह रहा हूं बिशाल समुद्र वनना हैawsा लोग क्या कह रहे हैं इस पछड़े म के निरने पर नहीं प्रेशित करता वह कब करोध करना है इसका हिसाब भी उसका अपना होता है और कब सांती से रहना है यह हिसाब भी समुद्र का खुद का दूसरों की निरने से नहीं जीता है समुद्र चोर कह दोगे तो समुद्र अपने आपको चोर नहीं माना करता है दान से horses कैता है मेरे जीमने में खुद लूँनगा हमें भी अपने निर्ने खुद लेचाए की मेरा हीँस में है और मेरा अहीद किसमें है दूसरे लोगों के हाथ में अपने जीवन का रेमोठ देजो गे ना टीवी देखते हो ना और एक रेमोठ पकड़ा दिया जाए दो-चार लोग बैठे होंगे एक भी चीज नहीं देख पाऊगे एक हैगा न्यूज लगा दो पट से दवा देगा एक हैगा सीरियल लगा दो वो दवा देगा एक हैगा पिक्शर देख लो वो दवा देगा देखते देखते एक घंटा बरवाद हो गया पूछा देखा क्या बोले कुछ नहीं चैनल ही बदलते रहे देखा तो हमने कुछ नहीं ना ये देखा न वो देखा दूसरों के हाथ में अपनी जिंदगी का रिमोट मत दीजिए अपनी जिंदगी के इन्रेने स्वेम लेने का प्रयास करिए जीवन आपका सार्था कोगा चात्रमास का याउशार जीवन को सार्था को शफल करने के लिए प्राप्ट हुआ है एक छण मिला है एक दिन का चात्रमास का सौभाग आपको मिला है यहां से वोई बटोर करके ले जाओ कि हे भगवान जब हम आए थे आपके दर पे हमने क्या लाए हम उसका महत तो नहीं जानते हैं हमने क्या दिया हम उसका महत तो नहीं जानते हैं लेकिन भगवान जब हम घर से निकल करके आए जिम्मेदारी और दाइत के बोज हमारे सिर पर थे लेकिन अब हम जो यहां से जाएंगे अपने हिर्दे में तरी आस्था का सिंगासन लेकर के जाएंगे तुमारी भक्ति का इस तीरत से लेकर यही सबसे बरा प्रसाद है यहां पर बैठ कर यहां से जब लोट करके जाओ किसी भी तीरत से तो तीरत जैसी पवित्ताएं हमारे मन में होना चाहिए तो हमारा जीवन सार्थक सपल होगा